Hello everyone, this is Rhythm Srivastava, MBBS student of GSU Medical College Kanpur. So guys, आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे, अभी इस टाइम सबसे बड़ा क्वेश्चन ये भी है कि आखिर एम्स की कट ऑफ क्या होगी अब जब NEET के साथ साथ एम्स और जिपमर आ गया है। सो एम्स की कट ऑफ की बात करते हैं। सो एम्स की कट ऑफ मैंने जो गेस की है, मैंने देखो मैं किस बेसिस पे गेस किया हूँ। पहली बात, मैंने लास्ट ईयर का जो राउंड थ्री का क्लोजिंग रैंक्स थी मैंने सारी कैटेगरी की देखी है, ठीक है, general, OBC, SC, ST, okay. उसके बेसिस पे मैंने क्रिएट किया कि बहुत लोग एम्स टैग प्रेफर करते हैं, ठीक है, बहुत लोग स्टेट कोटास प्रेफर करते हैं एज एम्स कॉलेज चूज करना, मतलब you will be losing your fifty percent state quota in your NEET PG, ठीक है, as it is a central institute, ठीक है, जिसको उसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए मैं आगे एक वीडियो में कवर कर लूंगा। ओके फाइन। सो ये जो वीडियो है मैंने उस चीज को कंसिडर करते हुए बनाया है, मैंने क्लोजिंग रैंक्स जो डिसाइड किया है वो इसी फैक्टर को कंसिडर करके डिसाइड किया है। सो प्लीज अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लेना। ओके, सो इसको बताने से पहले आप लोग दिशा पब्लिकेशन जरूर जानते होंगे। जो लोग NEET 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो उनके लिए दिशा पब्लिकेशन की तरफ से आई है बहुत अच्छी book, that is NTA NEET chapter wise and topic wise solve papers chemistry. Chapter wise है 1988 से 2020 तक है। इसमें 1760 प्लस एमसीक्यूज है, 31 चैप्टर्स, 98 टॉपिक्स। मतलब इसमें मेरे को एक खासियत ये अच्छी लगी इस बुक में कि लाइक अगर आप किसी चैप्टर में जाओगे आपको उल्टा दिख रहा होगा, लाइक आप किसी चैप्टर में जाओगे तो, तो टॉपिक वाइज दे रखा है, टॉपिक वाइज दे रखा है, फिर देन here सब टॉपिक भी दे रखा है। मतलब आपको मान लो आपको कोचिंग में आप जहां पे भी पढ़ रहे हो, आप खुद पढ़ रहे हो, आप जो कुछ भी पढ़ाया गया आपको उसमें आप देखना चाहते हो कि प्रीवियस ईयर में क्या क्वेश्चन आए थे, तो आप एक साथ देख सकते हो। सो ये अच्छा था कि मतलब आपको पूरी कोई ऐसी बुक नहीं है जिसमें सौ क्वेश्चन दिए हुए प्रीवियस ईयर को और आपको छांटना पड़ता है कि कौन कौन सा इसमें से आपको आता है। सो आप टॉपिक पढ़े एंड देन आप तुरंत इसके बाद सॉल्व कर सकते हो। सेम इसी तरह फिजिक्स की भी आई हुई दिशा पब्लिकेशन की NTA NEET chapter wise and topic wise solve papers physics, इसमें अगेन 1988 से 2020 की है, दोनों 33 इयर्स की है। इसमें भी अगेन 1760 प्लस एमसीक्यूज है, 28 चैप्टर्स, 100 टॉपिक्स है। सेम उसी तरीके से सब टॉपिक और सारी चीजें। मेन खासियत ये इसमें हर चैप्टर के हर क्वेश्चन का हिंट दिया हुआ है। सो आप बाकी जानते हो Disha publication is very trustable, book की प्राइस भी काफी मिनिमल है, ठीक है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं अमेजॉन फ्लिपकार्ट की, आप जाओ लिंक पे क्लिक करो और जो खरीदना चाहे वो खरीद सकता है। बाकी आप लोग जानते हो दिशा पब्लिकेशन के बारे में। ओके फाइन। सो अब बात करते हैं एम्स की। जो आप लोग को सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा है कि क्या होना चाहिए एम्स का कट ऑफ कैसे इस बार चलेगा। सो मैंने कोशिश की है, होपफुली अच्छा रहे, कुछ ऐसा ही रहे। सो एम्स दिल्ली की कट ऑफ, सब लोग सोच रहे हैं यूआर की कट ऑफ 50 रहेगी, मगर मेरा मानना यह है कि इस बार शुरू में बहुत साउथ इंडियन बच्चे भी हैं, सो एटलीस्ट 2 और 3 of them can prefer JIPMER over AIIMS. So I believe like कि एम्स दिल्ली की cut off for UR rank 50 A, all India rank 50 से 53 तक रहेगी। उसके बाद अगर ओबीसी की बात करते हैं ऑल एम्स दिल्ली के लिए तो अप्रॉक्स 290 से 310 तक मिलेगा।
एससी कैटेगरी की बात करें तो 1100 रैंक से 1250 रैंक तक मिलेगा और एसटी की बात करें तो आई बिलीव लाइक 3000 से 3100 रैंक तक मिल जाएगा एम्स न्यू दिल्ली। अब बात करते हैं एम्स जोधपुर की। एम्स जोधपुर मेरे अकॉर्डिंगली ये 400 से 500 रैंक तक मिल जाएगा आपको एम्स जोधपुर। ओके, ओबीसी के लिए आपको ये 910 से अंडर वन के मतलब 1000 रैंक तक मिल जाएगा। फॉर एससी अराउंड 7800 से 8000 रैंक तक मिल जाएगा और एसटी के लिए 8800 रैंक से 9100 रैंक तक मिल जाएगा। अब बात करते हैं एम्स भोपाल की। सो एम्स भोपाल की बात करें तो ये मेरा एक्सपेक्टेशन है कि ये साढ़े छह सौ रैंक से साढ़े आठ सौ रैंक तक मिल सकता है, ठीक है। ओबीसी को ये 1050 रैंक से 1020 रैंक तक, सॉरी 1200 रैंक तक मिल सकता है। एससी की बात करें तो एससी को 5000 से 5100 रैंक तक मिल सकता है और एसटी को 12K से 12.5K तक मिल सकता है। इसमें मैं सारे फैक्टर्स कंसिडर कर रहा हूं कि कुछ बच्चे स्टेट के कॉलेजेस प्रेफर करेंगे ओवर एम्स और करेंगे ही, मैं बता रहा हूं ये सेफर साइड में बता रहा हूं, इससे कम ही कट ऑफ जाएगा, ठीक है, आप देख लेना चाहें, मैं सेफर साइड बता रहा हूं आपको सिर्फ। ओके फाइन। उसके बाद हम लोग बात करते हैं एम्स भुवनेश्वर की। AIIMS Bhubaneswar I am expecting again, जैसे भोपाल जैसा है वैसे ही दोनों का एकदम अप्रॉक्स सेम कट ऑफ रहता है। दूसरे नंबर पे जोधपुर जाता है, उसके बाद भुवनेश्वर और भोपाल आसपास चलते हैं। तो भुवनेश्वर का अगेन 650 से 850 रैंक तक यूआर को, ओबीसी में 1200 रैंक से 1250 या 1280 रैंक कह लो, इट इज सेफ. मैं सेफ रैंक बता रहा हूं, मतलब कंफर्म मिल जाएगा इस रैंक तक। एससी कैटेगरी कंसिडर करें तो एससी कैटेगरी में I am expecting 9350 rank से 9500 रैंक तक मिल जाएगा। ओके, और एसटी कैटेगरी में I am expecting कि 14,250 रैंक से 15,000 रैंक तक मिल जाएगा। ओके, अब बात करते हैं another well established AIIMS like AIIMS Raipur. Okay, AIIMS Raipur again 1050 rank से 1200 रैंक तक यूआर को मिल जाएगा, ओबीसी को 1800 रैंक से 2000 रैंक तक मिल जाएगा। अगर यही एससी की बात करें तो फिफ्टी, 15,000 रैंक से 15,500 रैंक तक मिल जाएगा। वही एसटी की बात करें तो 21,500 रैंक से 23,000 रैंक तक मिल जाएगा। अब बात करते हैं एम्स ऋषिकेश की। सो एम्स ऋषिकेश 800 रैंक से 1000 रैंक तक मिल जाएगा यूआर को, ओबीसी को 1400 रैंक से 16 से 1650 रैंक तक मिल जाएगा, एससी को 11,500 रैंक से 13,000 रैंक तक मिल जाएगा और एसटी को 15,200 रैंक से 16,000 रैंक तक मिल सकता है। ओके, एम्स ऋषिकेश की बात हो गई। ओके फाइन, अब आपके वेल एस्टैब्लिश जो एम्स हैं उसमें बचा है, अब चलो आते हैं इस पे, अब स्टार्ट करते हैं जो मेरी लिस्ट में जिस हिसाब से दिया है। एम्स भटिंडा, एम्स भटिंडा ये न्यूली ओपेंड है, ये आपको जनरल कैटेगरी में आप एक्सपेक्टिंग 2000 रैंक से 2500 रैंक तक मिल जाएगा। मैं क्यों इसको इतना बढ़ा के बोल रहा हूँ, क्योंकि एम्स भटिंडा लोग शायद कम प्रेफर करें ओवर जिन लोगों को स्टेट के बेटर कॉलेजेस मिल रहे होंगे जिसकी 2000 के अंदर रैंक आ रही है। ओके फाइन, सो 2000 से 2500 या 2800 भी हो सकता है, ठीक है, एम्स भटिंडा मिल जाएगा। ओबीसी को 2500 से 3500 रैंक तक मिल सकता है, एससी को 18000 से 20000 तक और एसटी को 25000 से 28000 रैंक तक मिल सकता है AIIMS Bathinda. Now I talk about AIIMS Deoghar. AIIMS Deoghar I am expecting ये साढ़े तीन हजार से साढ़े चार हजार रैंक तक मिल सकता है जनरल कैटेगरी में। ओबीसी को ट्वेंटी ना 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 थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड रैंक से approx I am expecting three thousand two hundred rank से ये अप्रॉक्स जाएगा पांच से साढ़े पांच हजार रैंक तक मिल सकता है, ठीक है। एससी की ट्वेंटी वन थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रैंक तक मिल सकता है और एसटी की थर्टी से थर्टी टू थाउजेंड रैंक तक मिल सकता है। मैं ऑल इंडिया रैंक्स बता रहा हूँ, कैटेगरी रैंक नहीं। ओके फाइन। उसके बाद बात करते हैं एम्स कल्याणी की। इसका भी मेरा कट ऑफ यही कहता है कि अप्रॉक्स साढ़े तीन हजार से साढ़े चार हजार रैंक तक जनरल को मिल सकता है। ओबीसी को अगेन वही थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड से फाइव थाउजेंड रैंक तक, एससी को ट्वेंटी टू थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी एट थाउजेंड रैंक तक और एसटी को अप्रॉक्स थर्टी से थर्टी टू के रैंक तक मिल जाएगा। अब बात करते हैं एम्स मंगलागिरी की। AIIMS Mangalagiri approximately according to me AIIMS Mangalagiri जाएगा अप्रॉक्स थ्री थाउजेंड से फोर थाउजेंड रैंक तक, ओबीसी के लिए थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड रैंक से फोर्टी फाइव हंड्रेड रैंक तक, एससी के लिए ट्वेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रैंक तक और एसटी के लिए इसमें एक चीज थोड़ा सा अजीब हुआ था लास्ट ईयर कि इसमें एससी की कट ऑफ ज्यादा गई थी। एनीवेज एसटी के लिए मैं उसी हिसाब से बता रहा हूं कि ट्वेंटी टू थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रैंक तक मिल सकता है। अब बात करते हैं एम्स नागपुर। ये का, ये भी काफी अच्छा है, नए एस्टैब्लिश्ड एम्स में इसने काफी अच्छा किया है। सो एम्स नागपुर का I am expecting cut off कि ट्वेंटी टू हंड्रेड रैंक से अंडर थ्री के रैंक तक मिलेगा। ओबीसी को अराउंड ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रैंक से ये थ्री पॉइंट थ्री के रैंक तक मिलेगा। एससी को सेवनटीन थाउजेंड रैंक से नाइनटीन थाउजेंड रैंक तक मिलेगा और एसटी को ट्वेंटी फोर थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रैंक तक मिलेगा। अब बात करते हैं एम्स पटना की। AIIMS Patna I am expecting ये सिक्सटीन हंड्रेड रैंक से ट्वेंटी एट हंड्रेड रैंक तक मिल जाएगा, twenty seven hundred, okay twenty seven hundred, twenty eight hundred general को। ओबीसी को ये अप्रॉक्सीमेटली टू थाउजेंड से थ्री थाउजेंड रैंक तक मिल जाएगा। एससी को ये अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटीन के से एटीन के रैंक तक मिल जाएगा और एसटी को ट्वेंटी वन थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रैंक तक मिल जाएगा। AIIMS Raebareli, AIIMS Raebareli I am expecting two thousand five hundred से फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रैंक तक जनरल को मिल जाएगा। ओबीसी को I am expecting three thousand rank से अप्रॉक्सीमेटली फोर थाउजेंड एट hundred, four thousand nine hundred rank तक एम्स रायबरेली जाएगा। अगर बात करते हैं एससी की, तो एससी को ट्वेंटी वन थाउजेंड रैंक से ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव के तक रैंक तक मिल जाएगा और एसटी की ये अंडर ट्वेंटी सिक्स के रैंक सेफ है।
AIIMS Telangana, AIIMS Telangana I am expecting again इसी रेशियो में 3500 से 4200 रैंक, ओबीसी के लिए 3600 से 4800 रैंक, एससी के लिए अंडर 21 के रैंक और एसटी के लिए अंडर 23 के रैंक। सो ये मैंने सारे एम्स जो मेरे को मिले राउंड थ्री की कट ऑफ के बेसिस मैंने एम्स का ये डिसाइड किया है। इसमें मैंने रैंक्स बढ़ाई है बिल्कुल, क्योंकि बहुत बच्चे स्टेट के कॉलेजेस प्रेफर करेंगे, मगर बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आएगा NEET के रैंक्स में, क्योंकि पिछले साल भी बच्चे क्या करते थे, पिछले साल भी बच्चे क्या करते थे, ऐसा नहीं कि जो बच्चे एम्स देते थे वो NEET नहीं देते थे, और ज़्यादातर बच्चे अच्छा करते थे दोनों जगह। सो कुछ बच्चे एम्स लेते थे वो भी NEET वाले ही बच्चे होते थे। तो समहाउ बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आना एम्स का इंक्लूजन होने से, जिपमर का इंक्लूजन होने से इनटू NEET. हाँ, शुरू की रैंक्स में काफी इफेक्ट पड़ेगा, लाइक मौलाना आजाद की कट ऑफ थोड़ी सी कम जाएगी ऑल इंडिया कोटा की, वीएमएमसी कट ऑफ थोड़ी सी कम जाएगी ऑल इंडिया कोटा से, क्योंकि शुरू के पचास, बावन, तिरपन बच्चे एम्स दिल्ली की तरफ भागेंगे, ठीक है। सो इस तरीके का सारा ट्रेंड चलेगा। So according to this I made this video. और मेरा मतलब लमसम इसका समरी यही है कि अगर आपकी रैंक फाइव के के अंदर है तो आप एम्स टैग तो आपको मिल जाएगा। अब वो कितना वेल एस्टैब्लिश्ड एम्स है, उसमें क्या उनका हॉस्पिटल बना है, क्या पेशेंट लोड है, क्या पचास बच्चों का सिर्फ बैच है, सो ये सारी चीजें आपको ध्यान देनी है। ये सब चीजें सोच समझ के आप स्टेट कॉलेज चूज करना है कि आपको एम्स चूज करना है, ये डिसाइड करना है। आपको एम्स टैग मैटर करता है कि आपको पीजी में 50% स्टेट कोटा मैटर करता है, क्योंकि AIIMS is a central institute. तो एम्स के बच्चे, जो एम्स के बच्चे होते हैं, उनको जब वो पीजी एग्जाम देंगे तो उनको स्टेट कोटा नहीं मिलेगा, they will be fighting only for 50% all India quota seats, ठीक है। सो इस हिसाब से चीजें चलती है। तो आप ये सब सोच समझ के आप डिसाइड करिए कि आपको एम्स चूज करना है या अपने स्टेट कोटा के बेस्ट कॉलेजेस चूज करने हैं। ओके फाइन, सो होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज शेयर कर देना, लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर देना। ओके, चलता हूँ फिर, बाय बाय।